विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे थे आपकी अपनी पाठ्य पुस्तक रुचिरा तृतीयो भागः का नवमः पाठ, यानी कि नवा पाठ, जिसका शीर्षक है सप्तभगिन्य, जिसका अर्थ हुआ सात बहिनें, अर्थात सात बहनों से यहाँ अभिप्राय सात राज्यों से है। और सात राज्य कौन से विद्यार्थियों, आपको बताया गया था पहले भाग में, उत्तर पूर्व दिशा में स्थित जो सात राज्य हैं भारत देश के, वही सप्तभगिन्य इस उपाधि से प्रसिद्ध हैं। सामान्य परिचय में विद्यार्थियों हमने ये भी जाना कि यह जो सप्तभगिनी उपाधि है वो किसने प्रयोग की, किसने प्रयोग की? ज्योति प्रसाद सेकिया ने। तो विद्यार्थियों ये सामान्य जानकारी हमने पहले भाग में पढ़ ली थी। आइए विद्यार्थियों दूसरे भाग में हम पढ़ने वाले हैं भारतवर्षस्य राज्यानि। ये उपशीर्षक है, अर्थात हम पाठ में प्रवेश करने वाले हैं, पाठ्य वस्तु को पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर इस भाग में भारत देश के जो राज्य हैं, यानी कि कौन से हैं और कितनी संख्या में हैं, ठीक है ना, वर्तमान स्थिति में, वो सभी हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। इसी के साथ अन्य विशेषताएं भी हम पढ़ेंगे पाठ्य वस्तु की। तो शुरुआत करते हैं, लेकिन विद्यार्थियों शुरुआत करने से पहले पिछली कक्षा में जो आपको मूल्यांकन प्रश्न दिए गए थे उनके उत्तर आपने अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख लिए होंगे, ऐसी उम्मीद मैं करता हूं, और आप सही सही उत्तर लिखे होंगे। इसके मूल्यांकन को हम यहां पर देखने वाले हैं। तो आइए विद्यार्थियों एक बार देख लेते हैं, मूल्यांकन कर लेते हैं आपके प्रश्नों के उत्तरों का कि आपने सही लिखा है या नहीं। ठीक है, तो हमारे पास तीन प्रश्न थे। पहला प्रश्न है विद्यार्थियों, सप्तभगिनी इत्यस्य सर्वप्रथम प्रयोगः केन कृतः? सप्तभगिनी इस उपाधि का या इस नाम का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? तो विद्यार्थियों आपको जैसा पता ही है किसने किया, ज्योति प्रसाद सेकिया ने। अब यहां पर देखिए विद्यार्थियों, यहां केन कृतः, ये केन जो है तृतीया का एक वचन है और प्रश्नवाचक पद है, इस वजह से उत्तर भी हमारा तृतीया एक वचन में ही होगा। तो क्या उत्तर होगा हमारा विद्यार्थियों? सप्तभगिनी इत्यस्य सर्वप्रथम प्रयोगः ज्योति प्रसाद सेकिया कृता। यहां पर देखिए सेकिया, सेकिया होता है, लेकिन हमने तृतीया में उत्तर दिया है इसलिए सेकिया, ठीक है ना, इस प्रकार हमें लिखना है रूप बना करके। ठीक है, समझ में आ गई बात। और जब एक पद में पूछे विद्यार्थियों तो वहां पर सिर्फ इतना ही उत्तर आएगा, ज्योति प्रसाद सेकिया। ठीक है, आइए आगे चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है, सप्तभगिनी इति कति राज्यानां समूह वर्तते? सात बहिनें, ठीक है ना, इति ऐसा जो उपाधि है, ऐसा जो नाम है, वो कितने राज्यों का समूह है? तो आपको पता ही है, पता चल गया था ना, क्या पता चल गया था विद्यार्थियों कि अद्वयम मत्रयम, अ से दो स्टार्ट होने वाले हैं, कौन कौन से? अरुणाचल प्रदेश, असम, ठीक है ना, और मत्रयम मिजोरम, मेघालय और मणिपुर, ठीक है, और न से एक और त्रि से एक, न से नागालैंड और त्रि से त्रिपुरा, ये सारे सात राज्य आपको पता है। तो यहाँ पर कितने राज्यों का समूह है? सात राज्यों का, ठीक है ना। तो उत्तर क्या होगा? सप्त भगिनी इति सप्त राज्यानां समूह वर्तते, ठीक है। प्रश्न सही है ना आपका? उत्तर आपने जो लिखा है सही है ना? तो आइए आगे देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। सप्त भगिनी भारतस्य कस्मिन् दिशि स्थितम अस्ति। देखिए विद्यार्थियों, जब प्रश्न था तो यह स्थितानि सन्ति ऐसा था जो कि गलत है, स्थितम अस्ति ऐसा आप सही कर लें, ठीक है ना। क्या लिखने में आएगा यहाँ? स्थितम अस्ति, यानी कि सप्त भगिनी जो उपाधि वाले राज्य हैं, ठीक है, भारत के किस दिशा में स्थित हैं, ठीक है। तो यहां पर देखिए सप्त भगिनी भारतस्य उत्तर पूर्व दिशि स्थितम अस्ति, उत्तर पूर्व दिशि, उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है, ठीक है। समझ में आ गया? तो आपने इनके उत्तर लिखे और सही से लिखे होंगे ऐसी उम्मीद करता हूं। और इसी उम्मीद के साथ आगे चलते हैं अपने पाठ्य वस्तु की ओर। और पाठ्य वस्तु में सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं भारतवर्षस्य राज्यानि, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं पाठ की। जैसा कि विद्यार्थी आपको पता है, सामान्य परिचय में हमने जान लिया है कि यह पाठ किस शैली में, संवाद शैली में, ठीक है ना, बताया गया है, प्रस्तुत किया गया है, यानी कि बातचीत के माध्यम से। तो यहाँ पर एक अध्यापिका है और उसी के कक्षा के कुछ छात्र हैं जो आपस में बात कर रहे हैं, ठीक है ना, और बातचीत के माध्यम से यहाँ पर जो जानकारी है वो हमारे तक पहुंचा रहे हैं, आप तक पहुंचा रहे हैं। तो आइए विद्यार्थियों हम भी शुरुआत करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर अध्यापिका सुप्रभातम, ठीक है ना, अध्यापिका कहती है अपनी कक्षा में आते ही क्या, सुप्रभातम। सुप्रभातम का अर्थ होता है विद्यार्थियों अच्छी सुबह, ठीक है, यानी कि जैसे हम हिंदी में बोलते हैं नमस्कार, ये नमस्कार, ठीक है, और इंग्लिश में बोलते हैं गुड मॉर्निंग, उसी प्रकार सुप्रभातम ऐसा हम संस्कृत भाषा में जब हम बातचीत स्टार्ट करते हैं या किसी से पहली बार मिलते हैं, ठीक है ना, सुबह सुबह मिलते हैं, तो यही कहते हैं सुप्रभातम, ठीक है ना, तो यानी अच्छी सुबह। ये किसने कहा? ये अध्यापिका ने कहा अपने विद्यार्थियों को, ठीक है। अब छात्रा यानी कि जो कक्षा में छात्र बैठे हुए थे वो जवाब देते हैं सुप्रभातम सुप्रभातम, हाथ जोड़ करके क्या कि सुप्रभात सुप्रभात, अर्थात अच्छी सुबह अच्छी सुबह, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहां पर देखिए फिर अध्यापिका कहती है भवतु, ठीक है, अच्छा है, भवतु यानी ठीक है या अच्छा है, ठीक है। अद्य, अद्य यानी आज, आज, ठीक है ना। किम क्या, पठनीयम क्या पढ़ना चाहिए, आज क्या पढ़ना चाहिए या आज क्या पढ़ें, ये सवाल अध्यापिका अपने छात्रों से कर रही है। कक्षा में जो छात्र छात्राएं बैठे हैं उनसे पूछ रही है कि आज क्या पढ़े या आज क्या पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो छात्राः, सभी छात्र उत्तर देते हैं। क्या उत्तर देते हैं देखिए, वयम सर्वे स्वदेशस्य राज्यानां विषये ज्ञातुम इच्छामः, ठीक है ना। वयम यानी हम सब, सर्वे यानी सभी, ठीक है ना, हम सभी स्वदेशस्य अपने देश के, अपने देश के राज्यानां राज्यों के विषय विषय में ज्ञातुम इच्छामः जानना चाहते हैं, ज्ञातुम इच्छामः जानना चाहते हैं, यानी कि हम सभी अपने देश के राज्यों के बारे में जानना चाहते हैं। तो विद्यार्थियों अपना देश कौन सा है? अपना देश है भारत देश, भारतवर्ष, ठीक है ना। तो भारत देश जो है, अपना देश जो है, उसके राज्यों के विषय में जानना चाहते हैं, ठीक है। आपके मन में भी जिज्ञासा आ रही है ना विद्यार्थियों की, आपका अपना देश जो है उसमें कितने राज्य हैं, ठीक है ना, ऐसी जिज्ञासा आपके मन में भी आ रही होगी। तो ये जिज्ञासा बनाए रखिए, इस जिज्ञासा का उत्तर इसी में है, ठीक है ना, इसी पार्ट में आपको मिलने वाला है। तो यहां पर देखिए छात्रों के मन में जिज्ञासा आई कि हम अपने देश के राज्य को जानने वाले हैं या जानना चाहते हैं, ठीक है। तो अध्यापिका कहती है शोभनम, बहुत अच्छा, ठीक है ना, शोभनम यानी अच्छा है, ठीक है, अच्छी बात है या अच्छा है, ठीक है। वदत बोलो या बताओ, वदत तुम सब बोलो या बताओ, ठीक है। अस्माकं देशे कति राज्यानि सन्ति, अस्माकं देशे हमारे देश में, कति कितने, ठीक है ना, राज्यानि राज्य, सन्ति यानी है, हमारे देश में कितने राज्य हैं, ठीक है। अध्यापिका ने कहा कि ये अच्छी बात है, ठीक है, ये विषय जो है, ठीक है, आप जो पढ़ने वाले वो अच्छी बात है, तो बताओ तुम सब कि हमारे देश में कितने राज्य हैं, ठीक है। ऐसा पूछे जाने पर एक विद्यार्थी जो है, ठीक है ना, एक छात्रा जो है सायरा, ठीक है, कहती है खड़ी होकर के, क्या, चतुर्विंशति महोदये, हे महोदय, हे टीचर जी, ठीक है ना, कितने हैं, चौबीस हैं। चतुर्विंशति का मतलब चौबीस, ठीक है ना। अब यहां पर आप सोच रहे होंगे कि चौबीस है या नहीं है, आपके मन में सवाल आ रहा होगा। तो छोटे-छोटे बच्चे हैं आप ही की तरह, ठीक है ना, तो वो जवाब दे रहे हैं कि, कि मैडम चौबीस है, ठीक है ना। तो अध्यापिका क्या कहती है, अब यहाँ पर अध्यापिका कहती है, इससे पहले ही दूसरी छात्रा खड़ी होकर के जवाब देती है। क्या सिल्वी कहती है, क्या न ही, न ही, नहीं नहीं, ठीक है। सायरा ने 24 बताए, ध्यान रखना किसने कौन से कितने बताए, ठीक है ना। तो 24 बताए तो सिल्वी कहती है नहीं नहीं, महाभागे, हे महोदया, नहीं है, 24 नहीं है, पंचविंशति राज्यानि सन्ति, 25 राज्य हैं, ठीक है ना। कितने हैं? 25 है। सायरा ने कहा 24 है, सिल्वी ने कहा 25 है, ठीक है ना, ऐसा ही कहा। अब यहां पर देखिए सवाल जवाब चल रहे हैं, विद्यार्थी उत्तर दे रहे हैं। क्या आपके मन में भी सवाल आ रहा है कि कितने हैं, 24 है या 25 है या कोई और संख्या है जो हमारे राज्यों को बताती है, भारत देश के राज्यों को बताती है? आ रहा है ना, तो जिज्ञासा बनाए रखिएगा। आगे चलते हैं अपनी पाठ्य वस्तु में। देखिए अध्यापिका फिर से पूछती है, क्या पूछती है? अन्य कोऽपि, और कोई है क्या? अर्थात विद्यार्थी जब आपस में सवाल कर रहे थे, बता रहे थे कि कितने राज्य हैं, 24 है, 25 है इत्यादि, ठीक है ना। तो इसी बीच अध्यापिका कहती है कोई और भी है क्या, अन्य कोऽपि, और कोई है? स्वरा कहती है फिर मध्य एव, बीच में ही खड़ी होकर के कहती है, क्या कहती है विद्यार्थियों? महोदये मे भगिनी कथयति यदस्माकं देशे नवविंशति राज्यानि सन्ति, एतदतिरिच्य सप्त केंद्र शासित प्रदेशाः अपि सन्ति। ठीक है, तो यहां पर देखिए स्वरा क्या कहती है, हिंदी अनुवाद देखिए विद्यार्थियों। महोदय, हे महोदया, हे टीचर, मैं भगिनी, मैं यानी मेरी, ठीक है। अब यहां पर देखिए मैं जो है, यहां विद्यार्थियों मैं जो है इसको समझना है कि मैं यहां पर इसको मम भी बोल सकते हैं और ये षष्ठी का एक वचन है। क्या है विद्यार्थियों? षष्ठी विभक्ति का एक वचन है, ठीक है, यानी कि मेरा या मेरी, ठीक है, तो दोनों अर्थ निकलते हैं यहां पर। और यहां शब्द कौन सा है? तो विद्यार्थियों यहां शब्द है अस्मद शब्द। कौन सा शब्द? अस्मद शब्द है अपने पास में, ठीक है ना, यानी कि मैं, ये अर्थ देने वाला। तो विद्यार्थियों मैं या मम, ठीक है, षष्ठी विभक्ति के एक वचन में बनता है, ठीक है। यहाँ हिंदी वाला मैं नहीं है, ध्यान रखना, हिंदी वाला मैं इस प्रकार होता है, यहां पर क्या होती है, अनुस्वार होता है, ठीक है, तो ये वाला यहां पर नहीं है। आगे बात समझ में? तो मैं यानी मेरी, भगिनी यानी बहन, कथयति यानी कहती है, बताती है। क्या बताती है? यद अस्माकम, कि हमारे देश यानी देश में, हमारे देश में नवविंशति ही उनतीस, नवविंशति का मतलब उनतीस, ठीक है, राज्यानि सन्ति, राज्य हैं, हमारे देश में उनतीस राज्य हैं। ऐसा कौन कहती है? ऐसा स्वरा की बहन कहती है, ठीक है ना, ऐसा स्वरा बता रही है। एतद अतिरिच्य, इसके अलावा, इसके किसके अलावा विद्यार्थियों, यानी कि इन उनतीस राज्यों के अलावा सप्त यानी सात, सप्त का मतलब सात केंद्र शासित प्रदेशाः, केंद्र शासित प्रदेश अपि सन्ति भी हैं, यानी कि उन इन उनतीस राज्यों के अलावा सात केंद्र शासित प्रदेश भी हैं। अब विद्यार्थियों आपके मन में सवाल आ रहा है कि केंद्र शासित प्रदेश क्या होते हैं, किसे कहते हैं? तो यहां पर देखिए विद्यार्थियों, केंद्र शासित प्रदेश का मतलब होता है जहां पर केंद्र का सीधा शासन होता है, केंद्र व्यवस्था जो है उसका सीधा शासन जहां होता है वो केंद्र शासित प्रदेश कहलाते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, आ गई बात समझ में। अब आपके मन में विद्यार्थियों प्रश्न आ रहा है कि कितने राज्य हम समझें, चौबीस, पच्चीस, ठीक है, या उनतीस, या फिर आपके मन में विद्यार्थियों अगर आप वर्तमान जानकारी रखते हैं, ठीक है ना, तो आपको मन में यह भी प्रश्न आ रहा होगा कि अट्ठाईस राज्य हैं अभी, फिर यहां उनतीस क्यों लिखा हुआ है? तो विद्यार्थियों यहां पर क्या समझना है आपको, मैं आपको बताता हूं। यहां पर विद्यार्थियों वर्तमान में अट्ठाईस राज्य आपको समझने हैं, ठीक है ना, जो कि सही है। और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या भी बदल गई है। वो कैसे? आप देखिए यहां पर आपके पास में भारत का ये नक्शा दे रखा है, ठीक है, यहां पर सभी राज्य हैं, ठीक है, और सारे केंद्र शासित प्रदेश भी यहां पर है। यानी कि जो भारत का नया नक्शा है अट्ठाईस राज्यों के साथ और नौ केंद्र शासित प्रदेशों के साथ, तो वो यहां पर बताया गया है। आइए जानते हैं इसको। इसको जानने से पहले विद्यार्थियों जो लिखना है आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में वो लिख लीजिए। वो क्या लिख लीजिए कि देखिए विद्यार्थियों, अपने पास में इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से पहले, ठीक है ना, इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से पहले उनतीस राज्य तथा सात केंद्र शासित प्रदेश थे, ठीक है ना, समझ में आ रहा है? यानी कि दो इकतीस अक्टूबर 2019 से पहले उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश थे, लेकिन वर्तमान में इकतीस अक्टूबर 2019 के बाद, ठीक है, आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं अक्टूबर 2019 से, ठीक है ना, के बाद या से, ठीक है, ऐसा भी आप समझ सकते हैं। हमारे भारतवर्ष में 28 राज्य, ठीक है, और 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं। समझ में आ गया विद्यार्थियों? यहां पर क्या है कि 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं वर्तमान में, ऐसा आपको समझना है। आ गई बात समझ में? तो जो 24 थे, 25 थे, वो नहीं है, सरासर गलत है, और 29 जो है वो इस दिनांक से पहले थे और इस दिनांक को बीते हुए समय हो गया है। तो वर्तमान में अपने पास में ये वाली लाइन आपको ध्यान रखनी है। अगर ऐसा प्रश्न आपसे पूछा जाता है तो आप उत्तर लिखेंगे अष्टाविंशति राज्यानि सन्ति भारतवर्षे, नव केंद्र शासित प्रदेशाः सन्ति भारतवर्षे वर्तमान काले। ठीक है, समझ में आ गया ना? आइए अब यहां पर जानते हैं कि 28 राज्य तो जो है आपको नजर आ ही रहे हैं, और जो 29 राज्य थे वो 28 कैसे हो गए वो समझते हैं। यहां पर देखिए विद्यार्थियों, यहां पर देखिए विद्यार्थियों, ये जो है भारत का नक्शा है। यहां पर हम देख पा रहे हैं कि ये जो है ये वाला हिस्सा, यानी कि यहां पर जो जम्मू और कश्मीर राज्य था उसको राज्य का दर्जा हटा दिया गया है, यानी कि उसको राज्य अब नहीं माना है। तो क्या माना है, आपके मन में ऐसा प्रश्न है, तो उसको दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभक्त कर दिया है। पहला है अपने पास में जम्मू कश्मीर और दूसरा है लद्दाख। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? यानी कि जो जम्मू कश्मीर राज्य हुआ करता था पहले 31 अक्टूबर 2019 से पहले, उसको अब क्या कर दिया है, अब दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभक्त कर दिया है। तो विद्यार्थियों अपने पास में जो अपन ने बताया अभी कि 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश, तो 29 राज्य अपने आप ही 28 हो गए और 7 केंद्र शासित प्रदेश 9 में बदल गए। ठीक है, बात समझ में आ गई ना? अब यहां पर देखिए केंद्र शासित प्रदेश कौन-कौन से हैं वो जान लीजिए आप। यहां पर देखिए केंद्र शासित प्रदेश, यहां पर देखिए विद्यार्थियों केंद्र शासित प्रदेश जो है अपने पास में एक है अपने पास में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, दूसरा है अपने पास में लक्षद्वीप, ठीक है, तीसरा अपने पास में है दादर एवं नागर हवेली, चौथा है दमन एवं द्वीप। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? और यहां पर देखिए पुडुचेरी, ये भी अपने पास में क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है। और इसके अलावा हम बात करते हैं दिल्ली अपने केंद्र शासित प्रदेश में आता है, चंडीगढ़ अपने केंद्र शासित प्रदेश में आता है। तो एक बार गिन लीजिए कितने हो गए, 1 2 3 4 5, ठीक है ना, 6, और एक सात। अब यहाँ पर देखिए नौ कैसे हुए, तो दो अपने पास में है ही, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, तो अपने आप ही नौ हो गए, ठीक है। और जब उनतीस राज्यों में से ये घटाते हैं तो अपने आप ही क्या हो जाता है, जम्मू कश्मीर को घटाते ही अट्ठाईस राज्य हो जाते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा। अब यहां पर देखिए एक बात मैंने आपको बताई थी, इकतीस अक्टूबर उन, दो हज़ार उन्नीस से पहले उनतीस राज्य, क्या बताया था आपको, उनतीस राज्य जो मैंने बताए थे आपको विद्यार्थियों, तो यहां पर उनतीस राज्य कौन से थे, यहां पर पहले अट्ठाईस ही थे, लेकिन तेलंगाना बना, कब बना, दो जून, ठीक है ना, दो हज़ार चौदह को, तो तब हमारे उनतीस राज्य हुए, ठीक है। आ गई होगी बात आपको समझ में विद्यार्थियों। तो आइए आगे चलते हैं हम अपने पाठ्य वस्तु के और कठिन शब्दार्थ, ठीक है। सुप्रभातम अच्छी सुबह, भवतु ठीक है अच्छा, अद्य आज, पठनीयम पढ़ना चाहिए, ज्ञातुम जानने के लिए, शोभनम अच्छा, चतुर्विंशति चौबीस, पंचविंशति पच्चीस, भगिनी बहिन, नवविंशति उनतीस, एतत् अतिरिच्य इसके अतिरिक्त, जिसका संधि विच्छेद होगा विद्यार्थियों एतत् धन अतिरिच्य, ठीक है ना, यानी कि यहां जसत्व संधि है, यानी कि व्यंजन संधि है। फिर है केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र द्वारा शासित प्रदेश, ठीक है, समझ में आ गया ना विद्यार्थियों। आइए आगे चलते हैं। आगे देखिए अध्यापिका कहती है, क्या कहती है, सम्यक जानाति ते भगिनी भवतु अपि जानीथ यूयं यदेतेषु राज्येषु सप्त राज्यानाम एकः समवायो अस्ति, यः सप्तभगिन्य इति नाम्ना प्रथितो अस्ति, ठीक है। फिर यहां पर इसका अर्थ देखिए, सम्यक जानाति ते भगिनी, सम्यक जानाति सही जानती है, ते तुम्हारी। अब यहां पर देखिए जिस प्रकार मैं आया था वैसे ही युष्मद शब्द जो है अपने पास में, ठीक है ना, उसका षष्ठी जो विभक्ति है एक वचन में रूप बनता है ते, ठीक है, जिसको हम तव भी बोलते हैं, ठीक है ना, यानी कि तुम्हारी, भगिनी यानी बहन, सही बोलती है तुम्हारी बहन, ठीक है। आगे देखिए भवतु ठीक है, अपि, अब यहां पर अपि पहले आ गया, मैंने आपको पहले ही बताया था अपि का मतलब होता है भी, लेकिन जब वाक्य के शुरू में आता है, ठीक है, तो प्रश्नवाचक बन जाता है, क्या अर्थ उसका हो जाता है। तो क्या जानी था, जानते हो, तुम सब जानते हो, यूयम यानी तुम सब, तुम सब जानते हो, यद एतेषु की एतेषु राज्येषु इन राज्यों में, सप्त राज्यानाम, सात राज्यों का, ठीक है, किन राज्यों में? 29 राज्य आपने इस पाठ्य पुस्तक के अनुसार पढ़े और वर्तमान की दृष्टि से मैंने आपको बताया 28 राज्य। तो उन 28 राज्यों में एक एक समवायो अस्ति, एक समवाय है, एक समूह है, ठीक है ना। यह जो सप्त भगिन्यः, सात बहिने, ठीक है ना, सात बहिने से अभिप्राय सात राज्यों से है जो आपने पढ़ लिए हैं, ठीक है ना। तो सप्त भगिन्य इति नामना, सात बहिने इस नाम से प्रथितो अस्ति, प्रसिद्ध है। प्रथितो अस्ति का मतलब है प्रसिद्ध है। अब सर्वे, सभी को आश्चर्य होता है कक्षा में कि ऐसा कैसे, सात बहनें कैसे कही जाती हैं, ठीक है ना, यानी एक समूह जो सात बहनों के नाम से प्रसिद्ध है वो कैसे, तो ऐसी जिज्ञासा बनती है। तो सभी कहते हैं साश्चर्यम परस्परम पश्यन्तः सप्तभगिन्यः सप्तभगिन्यः, ठीक है, बच्चे सभी एक दूसरे को देखते हैं और आश्चर्य के साथ, सात बहनें, सात बहनें कैसे, तो यहां पर देखिए इसका अर्थ क्या हुआ, आश्चर्य के साथ परस्परम आपस में पश्यंता, ठीक है ना, देखते हैं, पश्यंता देखते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं, सप्तभगिने सात बहनें, सप्तभगिने सात बहनें, ठीक है। तो निकोलस एक विद्यार्थी उनमें से होता है जो कि कहता है इमानी राज्यानि सप्तभगिन्य इति किमर्थम कथ्यन्ते। निकोलस पूछ ही लेता है क्या कि इमानी राज्यानि, ये राज्य, सप्तभगिन्य सात बहनें, इति ऐसा, किमर्थम क्यों, ठीक है ना, कथ्यन्ते कहे जाते हैं, इनको सात बहनें क्यों कहा जाता है, ऐसा निकोस-, निकोलस ने प्रश्न किया। ठीक है विद्यार्थियों, अब आगे देखिए क्या होता है। आगे अपने पास में अध्यापिका जवाब देती है, क्या, प्रयोगोऽयं प्रतीकात्मको वर्तते, कदाचित् सामाजिक सांस्कृतिक परिदृश्यानां साम्यात् इमानि उक्तोपाधिना प्रथितानि। अध्यापिका ने जवाब दिया निकोलस को क्या कि प्रयोगोऽयं यह प्रयोग प्रतीकात्मको वर्तते, यानी प्रतीकात्मक है, सांकेतिक है, संकेत दिया जाता है, यानी संकेत मात्र यह प्रयोग है। कदाचित कभी सामाजिक सांस्कृतिक परिदृश्यानाम, सामाजिक और सांस्कृतिक परिदृश्यों के साम्यात समानता से, यानी कि सांस्कृतिक और सामाजिक जो परिदृश्य है, रहन सहन है, खान पान है, पहनावा है इत्यादि जो वहां के हैं, उनकी समानता से इमानी ये उक्तोपाधिना, उक्त उपाधि से, उक्त उपाधि कौन सी थी, सप्त भगिन्य, यानी कि सात बहनें इस उपाधि से प्रथितानी प्रसिद्ध है, ऐसा अध्यापिका ने जवाब दिया निकोलस को। ठीक है, अब आगे देखिए समीक्षा पूछती है, कौतूहलम में न खलु शांतिम गच्छति श्रावयतु तावद यत कानि तानि राज्यानि। समीक्षा कहती है मुझे तो समझ नहीं आया, ठीक है, मुझे तो जिज्ञासा मेरी बढ़ रही है, मेरी जिज्ञासा शांत नहीं हुई, कौतूहलम जिज्ञासा, कौतूहल आश्चर्य मतलब जो जिज्ञासा बन रही है, ठीक है, इंटरेस्ट बन रहा है, वह मैं मेरा न नहीं खलु निश्चय ही शांति शांति को गच्छति जाता है, अर्थात मुझे शांति नहीं मिल रही है, मुझे अपना उत्तर नहीं मिला, मेरी जिज्ञासा शांत नहीं हुई। श्रावयतु सुनाओ, तावत तब तक सुनाओ, यत जो, कानी, कानी यानी कौन, तानी यानी वे, कौन से हैं वे, राज्यानि वे राज्य कौन से हैं, नाम सुनाओ तभी शांति मिलेगी, तभी जिज्ञासा शांत होगी, ठीक है ना। तो ऐसा किसने कहा? समीक्षा ने कहा। ठीक है विद्यार्थियों, आइए आगे चलते हैं। आगे देखिए कठिन शब्दार्थ। सम्यक का मतलब सही, समवायो अस्ति यानी समूह है, यहां पर देखिए समवायः अस्ति, ठीक है ना, यहां उत्व विसर्ग संधि है, ठीक है। फिर है प्रथितो अस्ति प्रसिद्ध है, यहां पर प्रथितः धन अस्ति, यहां पर भी उत्व विसर्ग संधि है, ठीक है। साश्चर्यम आश्चर्य के साथ, सप्तभगिन्य सात भैने, प्रतीकात्मक सांकेतिक, यहां प्रतीक धन आत्मक दीर्घ संधि है, ठीक है। कदाचित संभवतः, ठीक है, साम्यात समानता के कारण, उक्तोपाधिना, ठीक है, कही गई उपाधि से या के कारण, यहां पर देखिए उक्त धन उपाधिना, यहां पर गुण संधि है, ठीक है विद्यार्थियों। आइए आगे चलते हैं। आगे आपके सामने है मूल्यांकन प्रश्न। तो विद्यार्थियों आपने इस भाग में क्या जाना है, यहां पर आपने जाना है कि जो हमारे भारतवर्ष के राज्य हैं वो कितने हैं, 28 हैं। किस प्रकार है आपने अच्छे से जान लिया है। केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं, 9 है, वो भी आपने जान लिया है, ठीक है ना। तो बच्चों के अंदर अभी जिज्ञासा बनी हुई है कि कैसे ये जो सप्त भगिनी है, सात राज्य हैं, वो इन 28 राज्यों में से एक संज्ञा के नाम से जाना जाता है, उपाधि के नाम से सात बहिनें, वो किस प्रकार है। तो इसी को, इस जिज्ञासा को हम शांत करेंगे अगले भाग में। तो विद्यार्थियों यहां पर मूल्यांकन प्रश्न को आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है और इनके उत्तर देना है। प्रश्न इस प्रकार है। पहला, केषां समवायः सप्तभगिन्य इति नाम्ना प्रथितः अस्ति, ठीक है। दूसरा, वर्तमाने भारतदेशे कति राज्यानि सन्ति। तीसरा, वर्तमाने भारतदेशे कति केंद्रशासित प्रदेशाः सन्ति, ठीक है। तो ये तीन प्रश्नों के आप उत्तर दीजिए। मैं मिलूंगा अगले भाग में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवादः।